दोस्तों नमस्कार। कोविड की पहली लहर जहां बुजुर्गों के लिए ख़तरनाक थी, वहीं जो दूसरी लहर है ये बुजुर्गों से होते हुए अब बच्चों तक आ पहुंची है। हालांकि बच्चों में इस बीमारी का प्रतिशत अभी कम है, लेकिन फिर भी बहुत महत्वपूर्ण है। इस एपिसोड में हम ये जानेंगे कि बच्चों को कोविड की बीमारी से कैसे बचाया जाए और अगर उनमें बीमारी हो जाए तो उसका उपचार या उसका मैनेजमेंट कैसे हो। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि हेल्थ यानी कि हमारे स्वास्थ्य की परिभाषा क्या है। W H O World Health Organization के हिसाब से health is a state of complete physical, mental and social wellbeing and not merely absence of disease और इन्फर्मिटी। इसका अर्थ यह है कि जो स्वास्थ्य है वो किसी बीमारी या बुढ़ापे की अनुपस्थिति नहीं है, बल्कि आपकी शारीरिक, मानसिक और सामाजिक खुशहाली की स्थिति है। तो इसके तीन कंपोनेंट हैं, शारीरिक, मानसिक और सामाजिक। जब तक ये तीनों कंपोनेंट अच्छे नहीं होंगे तो हम उसको हेल्दी या स्वस्थ नहीं बोलते हैं। तो आइए जानते हैं कि बच्चों में किन बातों का ध्यान देना चाहिए या उनमें हेल्थ का सेंस कैसे डेवलप करना चाहिए। हम अक्सर ये बातें सुनते हैं कि आप अपने बच्चे को जैसा बनाना चाहते हैं आपको वैसा बनना चाहिए, क्योंकि हर बच्चे के लिए उनके माँ-बाप एक रोल मॉडल होते हैं, हीरो या हीरोइन की तरह होते हैं। बच्चे उनकी आदतों का या उनके क्रियाकलापों का अनुकरण करते हैं। तो जो आप क्रियाकलाप कर रहे हैं, जैसी हरकतें कर रहे हैं, बच्चे भी उसी तरह के बनेंगे। आप बच्चों में जो गुण डालना चाहते हैं तो आपको उन गुणों का अनुपालन करना होगा। ये बहुत ज़रूरी बात है। तो सबसे पहला काम ये करिए कि बच्चों को स्वच्छता यानी कि हाइजीन के बारे में सिखाइए। उनको बताइए, विस्तार से बताइए कि स्वच्छता या हाइजीन ये सैकड़ों तरीके की बीमारियों को दूर करने में किस प्रकार सहायक है। और ये कोई एक दिन की बात नहीं है कि आपने अपने बच्चों को एक लेक्चर दे दिया या उनको ये ज्ञान दे दिया, ये रोज़ की बात है। हमें ये अच्छी बातें हर रोज़ डिस्कस करनी चाहिए, बार-बार करनी चाहिए। इससे बच्चों के रिफ्लेक्स सिस्टम में ये आदतें परमानेंट चली जाती हैं और एक दिन ऐसा आता है कि बच्चे इन सब चीज़ों का अनुपालन करने लगते हैं। तो स्वच्छता के बारे में सिखाना बहुत ज़रूरी है। जैसे बड़ों में हम लोग mask, hand sanitization, social distancing की बात करते हैं, तो इसी तरह बच्चों में एक ख़ास आदत हमें डालनी होगी, वह है हाथों को धोने की। अक्सर बड़े भी नहीं जानते हैं कि हाथ को कैसे धोना है और बच्चे भी अमूमन नहीं जानते कि हाथ को कैसे धोना है। अभी मैं आपको कुछ टेक्निक्स बताऊंगा जिससे हाथों की सफाई यानी कि सैनिटाइजेशन अच्छी तरीके से हो सकता है। बहुत सरल स्टेप्स हैं, इनको आप भी देखिए, आप भी सीखिए और बच्चों को भी सिखाइए। जब बच्चे एक बार सीख जाएंगे तो सारी ज़िंदगी इसी तरह अपने हाथों को धोने की कोशिश करेंगे। तो इसको छः स्टेप्स में बांटा गया है। डॉक्टर्स तो इसको हमेशा से यूज़ करते हैं इन टेक्निक्स को, अब सोसाइटी को भी यूज़ करना है ताकि आपके हाथ अच्छी तरीके से सैनिटाइज हो पाएँ और ये कोरोना का जो संक्रमण है इससे हम बच पाएँ। तो हैंड सैनिटाइजेशन कैसे करना, उसके छः स्टेप्स कौन से हैं? पहला कि आपने साबुन लिया अपनी हथेली पे और अपनी हथेली को रगड़िए, ये पहला स्टेप है। दूसरा स्टेप है, इस हाथ को ऐसे रख लिया और राइट हैंड से इसकी उंगलियों के बीच में दूसरी उंगलियों से रगड़िए, इसी तरह इधर करना है और इसी तरह इधर करना है, ये दूसरा स्टेप हो गया। तीसरा स्टेप जो है, अंदर की तरफ से उंगलियों को रगड़ना दोनों हाथों की, तो ये उंगलियां अंदर की तरफ से रगड़ी जाएंगी। चौथा स्टेप ये हो गया कि आप अपने हाथ को इस तरह आधी मुट्ठी की तरह बना लें, ये हिस्सा हथेली पर इधर रगड़ें और इसको मुट्ठी बना लें तो इस हथेली पर ऐसे रगड़ें, ये चौथा हिस्सा हो गया। पांचवा कि अपने अंगूठे को इस तरह कस के दूसरे हाथ से पकड़ के दोनों अंगूठों को रगड़ना है तो अंगूठे की सफाई हो जाती है। और छठवां और आखिरी, ये जो उंगलियों के पोर हैं इनको हथेली पर रख के ऐसे घुमाइए, ये और इधर वाला ये। ये जो छह तरीके बताए हैं इसी तरह से हाथों को सैनिटाइज किया जाता है। इनको रिवाइंड करके एक बार फिर देख लीजिएगा और बच्चों को सिखाइए। जब बच्चे सीख जाएंगे तो सारी ज़िंदगी हाथों को इसी तरह धोएंगे और ये बहुत जल्दी से सारे प्रोसेस हो जाते हैं और आपके हाथ कम्प्लीटली सैनिटाइज हो जाते हैं। अब इसके बाद जो दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है गुड रिस्पायरेटरी हाइजीन, यानी कि आपकी जो छींक और खांसी वाला पार्ट है, अमूमन हम देखते हैं लोग छींकते या खांसते हुए अपने मुंह पर या नाक पर ना तो रुमाल रखते हैं ना हाथ रखते हैं, सीधे खांस देते हैं। जब आप सीधे खांस देते हैं और बीच में कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं होता तो आपकी छींक या खांसी से जो ड्रॉपलेट्स हैं वो काफ़ी दूर तक जाते हैं और किसी भी नॉर्मल आदमी तक पहुंच के उसको इन्फेक्ट कर सकते हैं, बीमार कर सकते हैं। तो कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर में एक ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जब आप खांसें या छींकें तो सबसे बड़ा रिफ्लेक्स आपकी बॉडी में ये होना चाहिए कि अपनी कोहनी को इस तरह रख लीजिए, कोहनी को इसमें नाक और मुंह दोनों छिप जाए, तो जब छींकेंगे और खांसेंगे तो जो ड्रॉपलेट्स हैं उसी हाथ पे रह जाएंगे, सामने की तरफ नहीं जाएंगे या बहुत कम जाएंगे। इसके अलावा अगर आपके पास रुमाल है, टिश्यू पेपर है, तो उसको अपने चेहरे पर लगा लीजिए, तो आपकी नाक और मुंह कवर होना चाहिए खांसी और छींकते हुए। ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। अगर आपने ये कर लिया तो जो इन्फेक्शन का ट्रांसमिशन है ये काफ़ी हद तक रोका जा सकता है। इसके अलावा तीसरा, जब बच्चे घर में रहते हैं और इंडोर एक्टिविटीज़ करते हैं तो बच्चों के खिलौने, मोबाइल, दरवाजे का हैंडल, टीवी का रिमोट, हर वो कॉमन चीज़ जिसको बच्चे अमूमन छूते हैं उनको दिन में एक, दो या तीन बार सैनिटाइज करते रहना चाहिए। ये भी सोर्स ऑफ इन्फेक्शन हो सकते हैं। अगर ये सैनिटाइज होते रहेंगे तो बच्चों में संक्रमण की संभावना बहुत कम हो जाती है। अगर आपके बच्चे आपकी सोसाइटी में या मोहल्ले में या किसी पड़ोस के घर में खेलने जाते हैं तो उनको सिखाइए कि दो साल से ऊपर की उम्र के जितने बच्चे हैं उनको मास्क पहनना चाहिए इस पेंडेमिक के माहौल में घर से बाहर निकलते हुए, और साथ-साथ जब दूसरे बच्चों के साथ खेलें तो जो दो गज की दूरी है, छः फीट की दूरी है, ये भी उनको सिखाइए कि ये मेंटेन रहे, कम से कम दूरी बना के रखें, एक दूसरे के बिल्कुल नज़दीक ना खड़े हों, नहीं तो अगर दूसरा बच्चा बीमार हुआ तो उसका संक्रमण आपके बच्चे में भी आ सकता है। तो ये सीख बार-बार देने की ज़रूरत है। कोविड को लेके जैसे बड़ों में बहुत सारी गलतफहमियां हैं, बच्चों में भी बहुत सारी गलतफहमियां हैं। यह आपकी ज़िम्मेदारी बनती है कि आप अपने बच्चों के साथ कोविड को लेके जो तमाम गलतफहमियां हैं उनको दूर करें। कोविड के तमाम सारे पहलुओं का डिस्कशन रोज़ाना करते रहें, क्योंकि बच्चों में गलतफहमियां अगर पनपेंगी तो इसके दुष्प्रभाव हो सकते हैं। इन गलतफहमियों को निकालना बहुत ज़रूरी है। जैसे आजकल हम समाचार देखते हैं तो समाचार में हर रोज़ हर समय यही खबर आती रहती है कि एक मरीज़ की एम्बुलेंस में डेथ, एक मरीज़ की अस्पताल में ऑक्सीजन की कमी से डेथ, दवा ना मिलने से किसी मरीज़ की मौत। तो ये मौत की खबरें आजकल बहुत सर्कुलेट हो रही हैं और ये बच्चों के मन में बहुत ख़राब असर डाल रही हैं। तो बच्चों के सामने अगर टीवी पे इस तरह की खबरें चल रही हैं तो इसको मत देखिए, इसको अवॉइड करिए। टीवी पर वो चीज़ देखिए जो पॉजिटिविटी लाए या आपका मनोरंजन करे। इन निगेटिव खबरों से अपने घर परिवार को दूर रखिए और बच्चों को खासकर। चूँकि बार-बार लॉकडाउन जैसा माहौल आ जाता है, कहीं कर्फ्यू लग जाता है, तो आजकल स्कूल भी नहीं चल रहे हैं, तो घर पे समय ज़्यादा बीत रहा है। तो घर पे बच्चों को नियमित एक्सरसाइज के लिए प्रोत्साहित कीजिए। बच्चे एक्सरसाइज तब करेंगे जब आप भी उनके साथ इन्वॉल्व हों। तो कोई भी हल्की फुल्की एक्सरसाइज जो आप कर सकें, जो आपके लिए सुलभ हो, उसको करिए और अपने बच्चों को अपने साथ इन्वॉल्व करिए। अगर ये आदत पड़ गई तो आपका शरीर चुस्त दुरुस्त रहेगा और बच्चों का भी। लॉकडाउन और कर्फ्यू यानी कि जब इंडोर में रहने का माहौल है, इस समय बच्चों में जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं उनको डेवलप करने की कोशिश करिए। जैसे बड़े बच्चों को कहानियाँ सुनाते हैं तो कोशिश करिए कि बच्चे आपको कहानियाँ सुनाएं। उनके इमेजिनेशंस को आप भी देखिए कि किस तरह वो स्टोरी सुना पाते हैं, कैसे स्टोरी गढ़ते हैं, बुनते हैं। इससे उनका बौद्धिक विकास होगा। इसके अलावा स्टोरी राइटिंग, पेंटिंग और घर में जो इंडोर एक्टिविटीज़ हैं, तमाम सारे खेल खिलौने, उनको प्रोत्साहित करिए और उनमें भी आप इन्वॉल्व होइए। तो इससे बच्चों का मेंटल डेवलपमेंट होता है और उनकी साइकोलॉजिकल जो क्वोशेंट है वो बहुत अच्छी होती है। जैसा कि हमने हेल्थ की डेफिनेशन में देखा कि हेल्थ में जो तीन कंपोनेंट हैं, फिजिकल और मेंटल वाला पार्ट तो हमने डिस्कस कर लिया, अब सोशल पार्ट रह गया। क्योंकि सोशल पार्ट जब आप घर से बाहर निकलते हैं, दूसरे लोगों से मिलते जुलते हैं, स्कूल जाते हैं बच्चे, तो ये सोशल डेवलपमेंट होता है। स्कूल बंद है, सोसाइटी में भी बच्चे बाहर नहीं जा पा रहे हैं, एक दूसरे से मिलना भी नहीं हो रहा है, तो ऐसे में जो सोशल वेलबींग है इसके लिए एक बहुत अच्छा तरीका है कि बच्चों को उनके दोस्तों से या जिनको ख़ास पसंद करते हैं उनके साथ मोबाइल से या वीडियो कॉल से इंटरेक्ट करने दीजिए। इससे उनकी जो सोशल वेलबींग है ये मेंटेन रहेगी।
और सोशल एस्पेक्ट भी कवर होगा, ये लैकिंग नहीं होगी, क्योंकि अगर सोशल इंटरेक्शन नहीं होगा तो हेल्थ का एक एस्पेक्ट कमज़ोर हो जाएगा। एक बात और ज़रूरी है कि किसी के घर में नवजात बच्चे या बहुत छोटी उम्र के बच्चे, दो साल से नीचे या एक साल से नीचे बच्चे हैं, ऐसे बच्चों के साथ बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत है कि इनकी हैंडलिंग उनके माँ बाप या घर के जो मेन सदस्य हैं कम से कम वो करें, क्योंकि कोई भी सदस्य जो घर से बाहर जा रहा है, बाहर से अंदर आ रहा है, वो इन्फेक्शन लेकर आ सकता है और इन छोटे बच्चों को संक्रमित कर सकता है। घर में आने वाले विजिटर्स पर नियंत्रण रखें, कम से कम विजिटर्स को आने की परमिशन दें और जो घर के लोग आते भी हैं बाहर से तो उनका हैंड सैनिटाइजेशन और उनका मास्क दरवाजे के अंदर आते ही बहुत ज़रूरी है और अपने बच्चों को जो बाहरी विजिटर्स हैं इनके साथ फिजिकल इंटरेक्शन करने का मौका ना दें, बच्चों को विजिटर से बचा कर रखें, दूर से ही दिखाएं और सोशल डिस्टेंसिंग घर के अंदर भी मेंटेन रखें, क्योंकि इन बच्चों की देखभाल करना और इनकी सोशल डिस्टेंसिंग और ये जो कोविड प्रोटोकॉल है, कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर वाला, ये बच्चे तो नहीं कर पाएंगे लेकिन इन इनके सापेक्ष बड़ों को करना पड़ेगा ताकि ये बच्चे इन्फेक्टेड ना हों। तो ये तमाम सारी बातें जो मैंने डिस्कस की हैं, ये सब एक तरह से प्रिवेंटिव मोड वाली चीज़ें हैं कि बच्चों की फिजिकल, मेंटल और सोशल वेलबींग को हम कैसे मेंटेन कर सकते हैं। अब इसमें जो दूसरा पार्ट है वो है क्यूरेटिव, यानी कि बच्चा इन प्रिकॉशंस को रखने के बाद भी अगर बीमार हो जाए तो उसमें उसका इलाज कैसे हो, घर में या अस्पताल में उसकी देखभाल कैसे हो या उसका कंप्लीट मैनेजमेंट कैसे हो। ये सारी बातें मैं अगले एपिसोड में डिस्कस करूंगा, यानी कि आने वाले कल में जो इसका दूसरा पार्ट आने वाला उसको ज़रूर देखिएगा। आज वाला पार्ट प्रिवेंटिव था, कल वाला पार्ट ट्रीटमेंट यानी कि क्यूरेटिव होगा। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और साथ-साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। इसमें जो बेल आइकॉन या घंटी नुमा बटन है उसे भी दबाइए ताकि मैं जब अपने वीडियो पोस्ट करूं तो इसकी सूचना आपको तुरंत मिल पाए। आपने अभी तक जो सपोर्ट किया उसके लिए धन्यवाद। इस वीडियो का जो सेकंड पार्ट है उसे कल अपलोड करूंगा, ज़रूर देखिएगा। तब तक के लिए नमस्कार।